तो वैसे यहाँ पर ये रहा मेरे पास Samsung Galaxy A14 5G smartphone और यहाँ पर ये रहा 50 मेगापिक्सल्स का ट्रिपल रियर कैमरा। आपको मैं इसी स्मार्टफोन के कुछ कैमरा के सेटिंग्स बताऊंगा, बेहतरीन सेटिंग्स बताऊंगा आपको बेहतरीन शॉट्स के लिए। तो आप है ना इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक कीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको यहाँ पर सैमसंग के ए सीरीज़ के बहुत सारे स्मार्टफोन दिखेंगे। कोई भी एक स्मार्टफोन के ऊपर क्लिक करके कोई भी एक स्मार्टफोन की प्राइस पर ज़रूर क्लिक करना। तो चलिए कैमरा ऐप को ओपन करते हैं। एक एक फीचर आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा ये क्या काम करता है और ये क्या काम करता है बोलकर। तो चलिए आप है ना एंड तक देखना। तो चलिए कैमरा ऐप ओपन करते ही सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलता है पोर्ट्रेट मोड। यहाँ से आप बैकग्राउंड को ब्लर करके फोटोज ले सकते हैं। आपको बैकग्राउंड ब्लर करके फोटोज लेना है तो आना होगा इस पोर्ट्रेट मोड में। यहाँ से बैकग्राउंड को ब्लर करके फोटोज ले सकते हैं। आप यहाँ इसकी कैपेसिटी को ज़्यादा कम कर सकते हैं। अगर बैकग्राउंड की कैपेसिटी को आप ज़्यादा करना चाहे तो यहाँ से ज़्यादा कर लेना, कम करना चाहे कम कर लेना। ये हो गया। इसके अलावा इसके ऊपर एक बार टैप करके यहाँ से आप इसकी लाइटिंग को ज़्यादा कर सकते हैं, एक बार टैप करके लाइटिंग को कम कर सकते हैं और इतना ही लाइटिंग होना चाहिए, कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसको लॉक पर क्लिक कर सकते हैं। इतना ही लाइटिंग रहेगी, कम ज़्यादा नहीं होगी। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर स्किन को स्मूथ कर सकते हैं, मतलब अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं। ब्यूटी करके आप यहाँ पर फोटोज़ ले सकते हैं इस पोर्ट्रेट मोड में। अच्छी बात है। कितना स्मूथ होना चाहिए, मतलब कितना ब्यूटी होना चाहिए आपका फेस, यहाँ से इसको ज़्यादा कम आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो फोटो ले रहे हैं वो उसका साइज़ कैसा आना चाहिए, यहाँ पर आप कर सकते हैं वन बाय वन, या आप कर सकते हैं फुल, या आप कर सकते हैं इसको सिक्सटीन बाय नाइन। ये आप यहाँ पर कर लीजिए दोस्तों, आ, आपको जो साइज़ आपको अच्छा लगता है फ़ोटो का। इसके अलावा नेक्स्ट यहाँ पर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर टू और फाइव और टेन आपको यहाँ पर दिखेगा। आप यहाँ पर टू करेंगे तो फोटो क्लिक करते वक्त में इस तरह से दो सेकंड्स का टाइम आएगा। दो सेकंड्स के बाद में ऑटोमेटिक फ़ोटो क्लिक हो जाता है। ये आप ग्रुप के साथ फ़ोटो ले रहे हैं, फ़ोटो क्लिक करने वाला कोई भी नहीं है तो उस वक्त यूज़ कर सकते हैं इसको, या आप अकेले हैं, फ़ोटो लेने वाला कोई भी नहीं है, उस वक्त भी इसको यूज़ कर सकते हैं इस टाइमर को। ये देख लीजिए, आप टाइमर सेट करके फ़ोन को रख देना कहीं भी, अपने प्लेस पर खड़े होना, उसके बाद फ़ोटो क्लिक हो जाता है। दस सेकंड्स का टाइम लगा कर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट है फ़ोटो मोड। ये नॉर्मल मोड है दोस्तों, फोटो मोड। यहाँ से आप एनी टाइम फोटोज़ ले सकते हैं और आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो आप यहाँ पर टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसकी लाइटिंग को ज़्यादा करना चाहे ज़्यादा कर सकते हैं, कम करना चाहे कम कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं लाइटिंग को। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको कुछ फिल्टर्स मिलते हैं, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर लगाकर आप फोटोज़ ले सकते हैं। और मान लो कि आपको ये फिल्टर यूज़ करना है लेकिन इसकी कैपेसिटी को थोड़ा कम करना है तो इसकी कैपेसिटी को थोड़ा कम कर सकते हैं, ज़्यादा करना चाहे ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर फेस पर क्लिक करके यहाँ पर ये ऑफ है तो इसको ऑन करके इसकी कैपेसिटी को ज़्यादा कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, मतलब यहाँ से आप अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं, ये यूज़ कर लीजिए। इसके अलावा यहाँ पर आप स्किन के ब्यूटी के रिगार्डिंग और बहुत सारे आप यहाँ पर सेटिंग्स कर सकते हैं, स्किन को टोन कर सकते हैं आप यहाँ पर और आई को कर सकते हैं। ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ पर स्मूथनेस वगैरह कर सकते हैं, ये यूज़ कर सकते हैं स्क्रीन के स्किन के ब्यूटी के रिगार्डिंग। इसके अलावा फोटो का साइज़ रख सकते हैं आप अपनी मर्जी के हिसाब से। इसके अलावा इसी में आपके यहाँ पर फिफ्टी एम पी बोलकर एक मोड मिलता है। इस मोड में आप आकर फोटो लेंगे तो जो 50 मेगा पिक्सल्स का लेंस है उस लेंस से फोटो क्लिक हो जाता है, ये यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर फोटो का साइज़ जो रखना चाहे रख सकते हैं बाद में। ये हो गया। इसके बाद आप इसमें टाइमर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा फ्लैश लाइट का फीचर है, इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पर इस पर सेट करेंगे तो, तो फोटो आप जब भी क्लिक करते हैं, रात हो दिन हो, जब भी आप फोटो क्लिक करते हैं उस वक्त ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। आप यहाँ पर इस पर सेट करेंगे इसको ए पर, तो रात में फोटोज क्लिक करते वक्त में इतना ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इसके अलावा आप यहाँ पर इसको इस पर सेट करके ऑफ कर सकते हैं। ये हो गया। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट देखें हम, यहाँ पर आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना है तो आना होगा इस वीडियो मोड में, यहाँ से आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप यहाँ पर जूम करना चाहे वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में तो टेन एक्स तक जूम करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके ऊपर टैप करके इसके लाइटिंग को ज़्यादा कर सकते हैं, टैप करके लाइटिंग को कम कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप इस पर क्लिक करके फिल्टर्स भी यूज़ कर सकते हैं, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त भी यूज़ कर सकते हैं, ये अच्छी बात है। इसके अलावा आप अपने फेस पर इस पर क्लिक करके यहाँ से स्किन को स्मूथ कर सकते हैं, यहाँ पर ये भी अच्छी बात है, ये भी आप यूज़ कर लीजिए। इसके अलावा यहाँ पर आपका जो वीडियो है ना उसके रेजोल्यूशन को आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं, एच डी कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पर, और आप यहाँ पर फुल एच डी भी कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पर। तो चलिए ये हो गया। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है जो आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं उसका साइज़ आप यहाँ पर रख सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर फ्लैश लाइट का फीचर है, इसके ऊपर आप इस पर सेट करेंगे तो वीडियो रिकॉर्डिंग करने से पहले ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इसके अलावा आप ए पर सेट करेंगे तो रात में वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इसके अलावा यहाँ से आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर मोर में, तो यहाँ पर आपको मिलता है प्रो। यहाँ पर इस प्रो मोड में आप आकर डीएसएलआर कैमरा की कुछ सेटिंग्स करके फोटोज़ ले सकते हैं। यहाँ पर आईएसओ है, शटर स्पीड है, ईवी है, मतलब आप ऐसी जगह पर हैं वहाँ पर लाइटिंग बहुत कम है तो यहाँ से आप इसको ज़्यादा कर सकते हैं तो अच्छे से वो दिखेगा। और आप ऐसी जगह पर हैं वहाँ पर लाइटिंग बहुत ज़्यादा है ऑलरेडी ही, तो आपको क्या करना है, इसको कम कर लेना है तो वो एडजस्ट हो जाता है। आप अपनी लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से ये सेटिंग्स कर सकते हैं डीएसएलआर कैमरा के। लाइटिंग कंडीशन हो, सिचुएशन के हिसाब से हो, आप कौन सा फोटो ले रहे हैं, किस एंगल में ले रहे हैं, ये सारे सिचुएशन के हिसाब से आप यहाँ पर ये सारे सेटिंग्स को कर सकते हैं दोस्तों। वापस से मोर में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है पैनोरमा। ये क्या है, अब मान लो बहुत ही बड़ा प्लेस है, आप पूरे प्लेस को एक ही फोटो में लेना चाहते हैं तो इस पैनोरमा में आकर शूटर बटन पर क्लिक करके धीरे धीरे आपको पूरा प्लेस इस तरह से बता देना है, तो पूरा प्लेस एक ही फोटो में आ जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आते हैं वापस से मोर में। आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है नाइट मोड। आपको रात में फ़ोटोज़ क्लिक करना है तो आना होगा इस नाइट मोड में। यहाँ से आप रात में फ़ोटोज़ ले सकते हैं। बेहतरीन ये परफॉर्मेंस देगा दोस्तों ये मोड नाइट मोड के लिए। आप नाइट मोड में रहकर भी रात में भी आप इस नॉर्मल मोड में फ़ोटो लेंगे तो उतना खास नहीं आएगा, ये नाइट मोड उसका अलग होता है। और इसके अलावा इसके ऊपर आप टैप करके लाइटिंग को ज़्यादा करना चाहे थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं, कम करना चाहे कम कर सकते हैं। आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो जूम नहीं कर सकते, फोटो का साइज रख सकते हैं और टाइमर भी यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया नाइट मोड। वापस से मोड में आने के बाद देखते हैं यहाँ पर आपको मिलता है मैक्रो। अब मान लो आप यहाँ पर ये नॉर्मल मोड में हैं, आप कोई भी चीज़ के सामने लेकर जाएंगे कैमरा को तो वो ब्लर दिखता है। ये देख लीजिए, यहाँ पर मैं कैमरा के सामने लेकर जाऊँगा मेरी उंगली को, ये देख लीजिए यहाँ पर अभी ब्लर दिख रहा है, डिटेल में नहीं दिख रहा है। तो अभी यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इस मैक्रो मोड में आऊँगा। मैक्रो मोड में आते ही ये देख सकते हैं यहाँ पर ब्लर नहीं दिखेगा, डिटेल में दिखेगा। आप कोई भी चीज़ को डिटेल्स में देखना चाहते हैं तो इस मैक्रो मोड में आकर कोई भी चीज़ को डिटेल्स में देख सकते हैं। ये रहा मैक्रो मोड। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर सेटिंग के आइकन पर क्लिक करके फोटो मोड में आकर सेटिंग के आइकन पर क्लिक करके सेटिंग में आएंगे। उसके बाद यहाँ पर है दोस्तों वाटर मार्क, इस सेटिंग में आकर इसको ऑन करना ज़रूर। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मॉडल नेम भी आप यहाँ पर रख सकते हैं, नहीं तो आप इसको निकाल सकते हैं, चाहिए तो आप इसको टिक कर सकते हैं। जो भी फ़ोटो आप लेंगे, ये मान लो कि ये फ़ोटो है, एग्जांपल यहाँ पर Galaxy A14 5G दिख रहा है ना वाटर मार्क मॉडल, ऐसे ये वाटर मार्क बताता है। आप, आप यहाँ पर मॉडल नेम को हाइड करना चाहिए, हाइड कर सकते हैं। और यहाँ पर इसको ज़रूर ऑन करना, डेट एंड टाइम। आप इसको ऑन करेंगे तो किस डेट पर किस टाइम पर आपने फ़ोटो क्लिक किया है उस फोटो के ऊपर यहाँ पर वो टाइमिंग बताता है। आप दो चार साल बाद फोटो देख रहे हैं तो पता चलेगा कि हाँ इतना पुराना फोटो है बोलकर, ये यूज़ कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर फॉन्ट, मतलब जो वाटरमार्क बताता है वो उसके फॉन्ट कैसे आना चाहिए वो आप यहाँ पर रख सकते हैं, उसके स्टाइल को ये देख लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है ना किस प्लेस पर बताना चाहिए, इस राइट में या लेफ्ट में या सेंटर में, ये आप कर सकते हैं। बैक आता हूँ, आपको यहाँ पर आना है नीचे, यहाँ पर वीडियो स्टेबलाइजेशन ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। इसको ऑन करने के बाद आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो आपका स्मार्टफोन हिल रहा है तो ऐसा लगेगा कि आपने फ़ोन को हिलाया ही नहीं, ऐसा लगेगा, मतलब वीडियो आपका शेक नहीं होगा, स्टेबल रहेगा आपका वीडियो इस सेटिंग को ऑन करके वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में। इसके बाद एच डी आर ऑफ है तो इसको भी ऑन कर लेना, ग्रिड लाइन्स ये ऑफ है तो इसको भी ऑन कर लेना। आप कैमरा ऐप ओपन करेंगे तो लाइन्स दिखेंगे आपको हैशटैग की तरह, उन लाइन्स को देखकर आप पता कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन को आपने कितना सीधा पकड़ा है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको मिलता है शूटिंग मेथड्स, आपको इस सेटिंग में आना है। प्रेस वॉल्यूम की टू, मतलब आप कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो आप इस पर सेट करके रखा है तो फोटो क्लिक होगा। फोटो मोड में रहने के बाद वीडियो मोड में रहने के बाद वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगा। और आप यहाँ पर इस पर सेट करेंगे तो कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो जूम होगा, माइनस बटन पर क्लिक करने के बाद जूम कम होगा, प्लस बटन पर क्लिक करने के बाद जूम ज़्यादा होगा, ये कर सकते हैं। और कंट्रोल सिस्टम वॉल्यूम करेंगे तो कैमरा ऐप ओपन करके आप वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो वॉल्यूम कम ज़्यादा होता है। उसके बाद एक और कमाल का फीचर शो पाल्म, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। आप सेल्फी कैमरा ओपन करके इस तरह से हाथ बताएंगे तो ऑटोमेटिक फ़ोटो क्लिक हो जाता है, आपको छूने की ज़रूरत नहीं स्मार्टफोन को। आते हैं बैक, आपके यहाँ पर सेटिंग्स टू कीप, आपको इस सेटिंग में आना है। आप यहाँ पर सेल्फी एंगल, फिल्टर्स और कैमरा मोड इनको भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये थे इसी Samsung Galaxy A14 5G smartphone के कुछ कैमरा के सेटिंग्स। आपने कुछ गड़बड़ कर दिया है, फेल कर दिया है सेटिंग्स, तो आपको क्या करना है, रिसेट सेटिंग्स पर क्लिक करके एक और बार आपको रिसेट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे नया फोन लेने के बाद में जैसी सेटिंग्स थी सारे सेटिंग्स उसी तरह हो जाएंगे। एक और बार वीडियो देखकर आप एक और बार ये सारे सेटिंग्स कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों वीडियो, आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks, interesting hidden features वाले वीडियो को देखना चाहते हैं इसी स्मार्टफोन के, उसी वीडियो में यहाँ पर जो नॉच में जो लाइटिंग दिख रही है आपको ग्रीन कलर में, ये कैसे सेट करें मैंने बताया है। और डायनामिक आइलैंड जो एप्पल के 14 प्रो सीरीज में आता है वो कैसे सेट करें मैंने वो भी बताया है दोस्तों उसी वीडियो में। उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो आपको यहाँ पर 2-4 सेकंड्स के बाद में एंड स्क्रीन में भी यहाँ पर दिखेगा वो वीडियो।